So guys welcome to new video और आज की वीडियो में हम बात करेंगे step program के बारे में जो अभी फिलाल Amazon में launch हुआ है तो चलिए video start करते है So guys video start करने से पहले अगर आपने मेरी चैनल को subscribe नहीं किया तो please मेरी चैनल को subscribe कर दीजे So guys बात करते है step program के बारे में तो उसके पहले मैं आपके साथ कुछ चीज़े करना चाता हूँ जैसे कि आप सबको पता है मैं Tuesday को अपनी वीडियो लॉंच करता हूँ तो अब प्रॉब्लम कहाँ पर हो रही है कि जब भी कोई update आता है वो कुछ दिन पहले आता है अगर कोई suppose जैसे कि यह step program है तो वो कुछ दिन पहले update आया है तो मैं क्या करूँगा आपसे जो भी update आता रहेंगा वो मैं सारी वीडियो एक दो दिन बाद upload करते रहूँगा और जो regular वीडियो आने वाली है Tuesday के वो आती रहेंगी मतलब वो मैं Tuesday को upload करते रहूँगा अगर जो भी update आता है कुछ भी suppose यह step program हो गया ऐसे कोई भी programs के updates आते हो तो जैसे वो update आता है उसके एक दो दिन बाद वो वीडियो लाँच हो जाएगी तो उससे benefit क्या रहेगा आप सबको कि आप up to date रहोगे e-commerce marketplace में तो चलिए यह अपडेट था कुछ अब बात करते है step program के बारे में सो guys step program है क्या basically सारे sellers को एक level दिया जाएगा depending upon your benchmarks मतलब benchmarks पे आपको एक level दिया जाएगा same वोई चीज़े है जो flip card में दी गई थी seller tire में पस इसमें कुछ थोड़ी बहुत changes की गई है flip card seller में क्या था कि bronze, silver और gold करके था same process मतलब थोड़ा अलग है Amazon में भी same week किया है उसमें भी आपको एक level दिया गया है basic, standard, advance और premium करके अभी हो determine कैसे होगा वो determine होगा आपके benchmarks पे आपके account में जो benchmarks रहते हो उसके उपर से आपको determine किया जागे कि आप कौन से level में रहने वाले हो और वो level change कब होगा level हर 3 मेने में change होते ही रहेगा कि आप advance में आने वाले हो आप premium में जाने वाले हो या फिर basic में आने वाले हो अपको उस चीज पे आपको लेवल मिलता रहेगा हुट in the step program में मेरे को सबसे अच्छा लेवल लगा हुग प्रीवयम लेवल लगा है देखो आप सब लोग बोलोगे तो लेवल बहुत अच्छा लगता है क्योंकि लिए वो टॉप अफ दे एंड रहता है बट मेरको ऐसा निया कि वो टॉप अफ दे एंड है तो मेरे को ज्यादा अच्छा लगा है वह ऐसा है कि उसमें प्राइटी सेलर सपोर्ट है देखो सेलर सपोर्ट टीम अगर आप हम कॉंटेक्ट करते हैं तो बहुत टाइम लगाती या फिर बोल सकते हो थोड़ा बहुत डिले होता है उस चीज़ पर यह तो हो गया आपको प्राइटी सेलर सपोर्ट मिलेगा तो मेरे को यह बेस्ट चीज लगिए चलिए देख लेते हैं अपनी कॉंपिटर स्क्रीन में कि क विजिट करिएगा जरूर तो चलिए देख लेते हैं स्टैब प्रोग्रम का डेश्बूर कहा पर आता है देखो तो इस देखो यूजर पैनल में से स्टैब डेश्बूर एकसिस नहीं होगा proper merchant account में से access होगा देखो यहाँ पर लिखा हो रहेगा performance में लिखा हो रहेगा यहाँ पर step your growth plan करगे जैसे आप वापर click करोगे आपको कुछ ऐसा कुछ show होएगा देखो सारे sellers को अभी standard level पर रखा हुआ है मतलब कोई भी basic पर नहीं है March 31st तक सारे sellers जो है वो standard में ही रहेंगे आपके मन में doubt रहेगा तो March 31st तक इतना दिन तक तो guys आपका जो cycle रहता है वो मतलब Amazon की system scan करेगी January 1st मतलब January 1st से लेकर March 31st तक आपकी matrices को scan करना start हो जाएगा मतलब January 1st से आपकी matrices को scan करना start हो जाएगा Amazon की system के द्वारा और जैसे April 1st होएगा मतलब March खतम होने के बाद जैसे April 1st होएगा आपको eligible हो जाएगे कि आप कौन से level में जाने वाले हो basic में जाने वाले हो, advance में जाने वाले हो premium में लेने वाले हो, अगर आप standard में रहने वाले हो तो आपका level standard ही रहेगा, अगर आप premium में जाने वाले हो या फिर advance में जाने वाले हो आपका level उसे साप से decide होगा अगर आपके mattresses अच्छे है तो आप उस types के level पे जाओंगे benefit क्या है सारे levels के चलिए हम देख लेते benefits में देखो यहां पर basic है standard है, advance है और premium है यहां पर लेका online, offline training, seller university, मतलब जो seller university रहती हो किन-किन के लिए applicable है तो basic standard हो चारो के लिए applicable है, brand registry service किन के लिए available है तो भी brand registry सारे सब के लिए available है, basic standard, advance, premium के लिए फिर automation inventory management tool किन-किन के लिए available है, तो भी चारो level के लिए available है फिर payment reserve period कितना है, तो basic में 10 days है, standard में 7 days है, advance में 7 days है, और premium में 3 days है तो premium में यह भी best point है कि 3 दिन में आपको अपना पैसा मिल जाएगा, मतलब आप किदर से भी अपनी product purchase कर रहे है फिर cash में आपको एकदम tick से रहेगा कि maintenance चलता रहेगा, मतलब 3 days में आपको पैसा मिल जाएगा फिर यहां पे आते है, 5th point पे जो किया है, weight handling waiver के बारे में basic में कुछ नहीं है, standard में आपको up to rupees 6 मिल जाएगा, advance में आपको rupees 12 तक मिल जाएगा और premium में आपको up to 12 rupees मिल जाएगा, फिर lightning deal waiver में क्या है, basic में तो कुछ भी नहीं है, standard में 10% off, advance में 20% off है और premium में same है, advance और premium का almost थोड़ी बहुत चीज़े same है, 2020 है, फिर आते account management में, यह क्या होता है, कि आपको एक account manager दिया जाता है Amazon की team के तरफ से, मतलब support team की तरफ से नहीं है, फिर आते standard पे, standard पे भी कुछ नहीं है, advance में based on your criteria मतलब मेरे ख्याल से तो दे देगे, क्योंकि आप credit या अगर अच्छा है आपका तो मिल जाएगा, आपको based on criteria लिखा हो है तो फिर आपको मिली जाएगा, guaranteed है, premium में तो guaranteed है, मिलना ही मिलना है, उसमें कोई वो नह मतलब दोनों का same है, फिर free A plus content for your A science, तो उसमें basic में कुछ नहीं, standard में भी कुछ नहीं है, 30 A science, advance के लिए है, और premium के लिए 30 A science है, फिर confirm invitation, select connect events, मतलब ये क्या होता है कि कोई भी अगर आपकी cities के अंदर events होते है, देखो, या पर लिखा हो है, cities के अंदर कोई भी events होते है, तो आपकी invitation confirm रहेगी, ऐसा कुछ नहीं कि भाई, invitation डाला तो reject हो गया, कुछ भी और हो गया, तो आपकी invitation confirmed रहेगी, दोनों चीजों के लिए, advance और premium के लिए, चले आते है, last option पर ये, जो कि बहुत ही अच्छा option है, मेरा favorite option है ये वाला, priority seller support है, फिर यहाँ पे देखो, basic में कुछ नहीं, advance में भी कुछ नहीं है, और standard और advance में भी कुछ नहीं, तीनों में कुछ नहीं है, बस premium है, मेरे को ये अच्छा लगा है, priority seller support मिल रहा है, इसमें premium में, तो चले यहाँ पे देख लेते हैं, जो basic criteria है, कि आप कौन से level में रहोगे, benchmarks बोलते हुछे, आम वो भी check क करेंगे, चलो देख लेते हैं, benchmarks में क्या-क्या, तो benchmarks में almost cancellation rate cover किया हुआ, lead dispatch rate है, controllable return rate है, out of stock rate है, prime listing, customer views है, regional in stock है, फिर net sale volume है, तो देख लेते हैं, basic में, अब हाँ, मतलब जादा होगा, 2.0 से जादा होगा, तो आप basic में रहोगे, standard में 0.52, 2.0 है standard में, advance में below, मतलब 0.5 से कम होना चाहिए, premium में भी 0.5 से कम होना चाहिए, फिर आते है, total late dispatch rate कितना होना चाहिए, तो यहां पर 2.0 है, यह दोनों सारी चीज़े same है, फिर advance में भी 0.5 से कम होना चाहिए, premium में 0.5 से कम होना चाहिए, seller controllable rate में क्या होना चाहिए, above 8.0, मतलब इससे जादा होगा, त standard में है, below 4.0 है, तो आपको advance मेलेगा, premium में भी वह ही है, out of stock rate, about 25%, 5 to 25%, below 25%, sorry, below 5%, 5% से कम हो आपका, अगर out of stock rate, तो भी आप advance में हो, premium में भी same है, almost यह दोनों के देखने जाए, तो यह दोनों के almost same है सारी चीज़े, below 0.5, almost same ही है सारी चीज़े, फिर यहां पर आते है, prime listing customer views, इसमें about 50% ही, इसमें भी same है, basic standard और advance यहां तक खतम हो जाता है, यहां से खाली premium का support मिल रहा है, आपको premium की जो benchmark से हो ही है, regional in stock में है, about 35% net sale volume, चलो ठीक है यह भी, about 20 lakhs और about 6,000 unit आपके sold होने चीज़े, मतलब 6,000 unit से जाद आपने sold किया होना चीज़े, मतलब आपके units dispatch होने चीज़े, मतलब 6,000 से में जादा मतलब 6,100, suppose ऐसे लिए लो, फिर about 20 lakhs, मतलब 20 lakhs के ऊपर आपका account का turnover होना चीज़े, 20 lakhs के ऊपर का, अपको यहां पर अपने performance भी check कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर लिखा हो ही और performance करके, फिर no more करके, no more में आपको सारे यहां पर doubt solve हो जाएंगे, so let's end this video, hope so guys आपको यह वीडियो अच्छी लगे होगी step program के उपर, अगर अच्छी लगे है तो please say like कर दीजे, share कर दीजे और subscribe कर दीजे मेरी channel को, तो चले guys next video हम मिलते हैं